हेलो, नमस्कार स्टुडेंट, वेलकम टू इनोवेशन स्टेडी चैनल, आप सभी का यहां पे स्वागत करते हैं माद्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर ने अपना मोडल पेपर जारी कर दिया है दो हजार तेईस के लिए तो इस क्लास में आपन 10th क्लास का, जितने भी 10th क्लास के जितने भी सब्जेक्ट हैं 6 के 6 सब्जेक्ट का पूरा मोडल पेपर पे चर्चा करने वाले हैं और सब्जेक्ट वाई चलेंगे, जैसे सबसे पहले अपनने मैत उठाया है तो math में मैं सबसे पहले तो बता हूँ पेपर पेटरन क्या रहने वाला है इसके बाद में जितने भी इसके chapter हैं chapter wise भी अपन चर्चा करने वाले हैं भी किस chapter में से कितने क्यों सनाएंगे कितने कितने number के क्यों सनाएंगे तो इस हिसाब से परतेक सब्डेट अपने strategy बनाएगा और इसके हिसाब से ही त्यारी करने वाले हैं और इसके बाद में मैं एक छोटी सी वीडियो लेकिया हुआ उसमें मैं आपको वही point या वही क्यों से target करवा हुआ जो आपको पढ़ने हैं यानि ये paper pattern देखने के बाद में आपको पता चल जाएगा लेकिन मेरे को तो पहले से पता था कि कौन-कौन से question हटवाने है बाद में वो हटाने वाले भी question है इस परकार से वो एक बाद में लेके आएगे वीडियो अब देखीगा ये paper pattern है सबसे पहले math subject का उठा रहे है पूरा ध्यान से समझना वीडियो कई बच्चे बीच में skip कर देते हैं या बीच में आधा वीडियो देखे फिर comment कर देते हैं सर्जी हमारे समझ में यह यह कैसे होगा यह कैसे होगा MCQs, option type question आएंगे कितने question आएंगे 18 question आएंगे वैसे option type question तो आपके आएंगे 12 questions लेकिन इसमें 18 मैंने लिख रखा है वस्तोनिस्ट तो जो model paper RBS ने डाला है उसमें आपके 12 तो MCQs हैं ये पहले तुम्हें इसके आँक बता देता हूँ वस्तोनिस्ट है 18 person एक एक नमबर के आएंगे यानि कुल 18 नमबर का काम हो गया अतिलगतुरात्मक person आएंगे 12 एक एक नमबर के आएंगे 12 questions लगतुरात्मक person आएंगे 2 के अतिलगतुरात्मक person वो है जो one liner question है एक line में उसका answer देना होता है एक नमबर का होगा अब बात रहेए अब देखो टोटल मिला के कुल इसको add कर वोगे न आप तो कुल परसन कितने बनते हैं कुल परसन संख्या आपकी बनती है 50 50 लगते है वया आप घबरा मत जाना कि 50 कुशन सर जी वैसे है कुल परसन की बात करें जैसे परसन संख्या 1 में कितने आगए परसन संख्या 1 में आपके आएंगे 12 प्रेस्ट संख्या 2 में आपके आएगे 6 क्यूसंस, इसमें तो आएएंगे MCQs, प्रेस्ट संख्या 6, 2 में 6 आएएंगे, उसमें क्या आएगा, feel in the black यानि रिक्त स्तान मैं यहाँ पे रिक्त स्तान लिग दू रिक्त स्तान वाले आएंगे ठीक है क्यूसन नमबर 3 में आएंगे आपके 12 क्यूसन और 12 क्यूसन आएंगे आपके वन लाइनर एक एक नमबर के वन लाइनर ठीक है अब इसके बाद में आपके continue चलेंगे इसके बाद में आपके चार से start हो जाएंगे और फिर आगे लग आपके चलेंगे कहां तक 23 नंबर क्योशन तक चलेंगे लास्ट कौन सा होगा 23 वा क्योशन होगा 21, 22 और 23 में आपको विकलप मिलेंगे अथवा वाला या और वाला जो भी है अब तो ये तो रहे गए आपका paper pattern समझ में आगया सभी कोई दिकत नहीं है अब इसके बाद में अपन चैप्टर वाई चर्चा करते हैं math subject की जैसे आपका चैप्टर नमबर एक है वास्तविक संख्या इसमें दो M.C.Q.S. बनने वाले हैं ये जो मैंने red color से लिखा न वो तो आपके है प्रस्णों के अंक है जैसे मैंने यहाँ पे लगा रखा है not कोस्टक के अंदर प्रस्णों की संख्या है जो blue से लिखा है मैंने वो प्रस्णो की संख्या है और कोस्टक से बाहर प्रस्णों के अंक दिये गए हैं कोस्टक से बाहर जो red color से मैंने लिखा रखे हैं वो प्रस्णों के अंक दिये गए हैं अब देखेगा इसमें M.C.Q.S. बनेंगे दो एक एक नमबर के बनेंगे वन लाइनर पहले चैप्टर में से नहीं आएगा लगुत्रात्मक परस्ण आएगा दो नमबर का एक क्यूस्ण आएगा और एक पॉइंट तीन में से आएगा लिख लेना और दो नमबर का क्यूस्ण आएगा दिर्ग नहीं आएगा जैसे दिर्ग अतुरिया परस्ण है ना ये तीन नमबर का क्यूस्ण नहीं आए पहले चेप्टर में अब दूसरे चेप्टर बहुपद पर चलते हैं बहुपद में एक mcqs क्यूशन आएगा one-liner क्यूशन नहीं आएगा एक दो नमबर का क्यूशन आएगा तीन का नहीं आएगा च्यार का नहीं आएगा दो चरों वाले रेखिक समीकन युगम तीसरा चेप्टर थोड़ा सा बड़ा चेप्टर है एक तो MCQs क्यूसन आएगा एक आएगा वन लाइनर क्यूसन और दो नमबर का और तीन नमबर का क्यूसन आएगा एक बड़ा क्यूसन आएगा चार नमबर का अथ्वा वाला ग्राफ बनाना आएगा कि निमलिखित का ग्राफ बनाईए और ग्राफ बनाके या जो आपको दो चरों में रेखिक समीकन दिया गया है उसका बीजगिनिती और ग्राफ ये दोनों निरूपित कीजी तो वहाँ से ये क्यूसन बनेगा दिवी घात समीकन चोथा चप्टर आजाता है इसमें एक तो MC क्यूसन आएगा एक वन लाइनर क्यूसन आएगा दो लगुतरात्म क्यूसन आएगा ये अंदरवाला क्यूसन संख है बाहर वाले प्रस उनक दिये गए है तो दो नमबर का एक क्यूसन आएगा एक एक नमबर के दो क्यूसन आएगा शमानतर स्रेडी पांचों चप्टर आजाता है एक MC क्यूस आएगा एक वन लाइनर आएगा एक तीन नमबर का क्यूसन आएगा यह आएगा पांच पॉइंट तीन में से आपकी ठीक है चार नमर का क्यूशन नहीं है अगर दो नमर का क्यूशन नहीं आएगा त्रीबू चेप्टर है इस से सभी बच्चों को डर लगता है और ये इजी हो गया है मैं पहले ही बता रहा था हमें देखो टीचर लोगों को क्या पूरा सलेबस करवाना पड़ता है पूरा डिटेल से करवाना पड़ता है छोड़ देते हैं तो बच्चे ये बोलते थे टीचर को नहीं आ रहा था इसलिए छोड़ दिया बड़ा क्यूशन छोड़ दिया करवाना पढता है और कई ऐसे विध्यार्ती होते हैं वो Jurnal Knowledge के लिए पढ़ते हैं पूरा डेटेल से पढ़ते हैं यानि उसको आगे कुछ कामियाभी लेनी है तो वो बिध्यार्ती पूरा डेटेल से वोई सिद कीजिए, बड़े क्यूसन हटा दीजिए, काटा मार दीजिए छोटा क्यूसन आएगा दो नमबर का एक एक नमबर कहेंगे दो क्यूसन अब इसके बाद में निर्देशां का जामिती, चप्टर नमबर 7 एक MC क्यूस आएगा, वन लाइनर आएगा नहीं तिरकौण मीति का प्रिचे आठवा चप्टार अब इसमें देखीगा दो MCQ आएंगे और आपके दो आएंगे वन नाइनर दो MCQ दो आएंगे वन नाइनर दो नमबर का कुष्ण नहीं या तीन का नहीं याएगा डाइरेक्ट चार नमबर का कुष्ण आएगा और एक्सरसाइज आठ पॉइट चार में से आएगा आठ पॉइट चार के पांचमें कुष्ण समें से एक कुष्ण मिल जाएगा आपको देख चार नमबर का एक कुष्ण आएगा चेप्टर नमबर 9 पे चलते हैं तिरकोण मीति के कुछ अनप्रियोग इस में से MCQs नहीं बनने वाला है चेप्टर नमबर 9 में से MCQs नहीं बनेगा वन लाइनर बनेगे दो क्यूशन बनेगे वन लाइनर एक एक नमबर के और लगुतरात्मक क्यूसन बनेगे लगुतरात्मक एक क्यूसन बनेगा अब इसके बाद में वर्थ चैप्टर आता है दस नमबर एक MCQ जाएगा एक वन लाइनर आएगा वन लाइनर सभी समझ रहे हैं कोई दिक्कत नहीं एक लाइन में आंसर देना होता है वन लाइनर कहलता है दो नमबर का क्यों सुन नहीं आएगा तीन नमबर का एक क्यों सुन नहीं आएगा वर्त में से और चार नमबर का क्यों सुन नहीं आएगा रचना है एक M.C. क्यों जाएगा एक मलना इनरायगार एक लगुतरात्मक क्यों सुनाएगा दो नमर का रचना में हाँ दो क्यों साएगे सुरी दो क्यों सुनाएगे लगुतरात्मक वाले और लगुतरात्मक देख लो आप यहाँ से दो नमर का क्यों सुनाएगे दो दो नमर के एक के क्यूशन आएने एक एक नमर के वर्तों से समंदित छेतर फल ये चप्टर नमर रह गए आपका बारमा बारमे चप्टर में से एक MCQ आएगा एक आएगा आपका वन लाइनर और एक आएगा आपका लगुद रात्मक ये दो नमर का एक नमबर का एक नमबर का प्रस्टी है छेत्रफल और आइतन तेरा नमबर चप्टर में से दो MCQs बनने वाले हैं वन लाइनर नहीं आएगा और लगुतरात्मक दो किसन आएगे इसके बाद में सांकी की सांकी की 14 नमबर चप्टर है सबसे ज़्यादा प्राइक्ता है 80 का 14 परसेंट ये टार्गेट करने वाला है और ये 10 परसेंट टार्गेट करने वाला है तो इसमें से देखो MCQs जो बनेंगे वो 2 MCQs बनेंगे 14 नमबर चप्टर में इसमें लगुतरात्मक यूशन्स बनेगा और दिर्ग उतरिया क्यूशन्स बनेगा एक और निम्धात्मक यूशन्स बनेगा एक अब ये सांखी की चप्टर है आपका 2 MCQs आएंगे एक एक नमबर का आएगा वैसे अगर आप वैसे नहीं समझते है ना मैं यहाँ पर 2 कर देता हूँ यानि 2 MCQs आएंगे 2 नमबर के आएंगे एक आप वन लाइनर इसमें से नहीं आएगा लगुत्रात्मक क्यूशन्स एक आएगा 2 नमबर का दिर्ग उतरिया क्यूशन्स आएगा 1 तीन नमबर का और एक निम्धात्मक क्यूशन्स आएगा 4 नमबर का प्रायक्ता आएगी आपके जैसे dho questions आएगे MCQ's, एक एक नमबर का आएगा लेकिन पूरे total कितने आएगे, dho number के आएगे, dho MCQ's आएगे, one liner इसमें से नहीं आएगा प्रायक्ता में से, लगतरात्म किसंस आएगा एक, लगतरात्म किसंस आएगा एक, दो number का आएगा, और दिर्ग उत्रिया और निम्दात्मा क्यूसंस नहीं बनने वाले अब देखो यहाँ पे विद्यारतियो मैंने यहाँ पे लिख रखा है दो क्यूसं एक नमर का तो वेसे दो क्यूसं एक नमर का नहीं है दो क्यूसं आएंगे एक एक नमर के आएंगे थोड़ा सा समझने की कोशिस कीजिए अगर मैं यहां पर दो फीट कर देता हूँ दो क्यूसंस दो नमर के हो गए अब इसके बाद में इस साइड में भी चलते हैं एक दो साइड यहां पर भी लिखा होगा देखो दो क्यूसंस आएंगे एक नमर के नहीं एक एक नमर के क्यूसंस है दो क्यूसंस आएंगे दो नमर के और यहां पर भी दो क्यूसंस आएंगे दो नमर के आएंगे इसके अलावा तो साइड कहीं पर नहीं किया हुआ है ठीक है यह बाहर वाले अंक है दो क्यूसंस दो नमर के दो questions दो number के अब इसके बाद में यहाँ पे मैंने तीसरी जो line लिख रखी है न यदि किसी person में गलती आती है तो हिंदी भासा वाला सही माना जाएगा इसका means questions आपको मिलेंगे दोनों ही language में हिंदी में मिलेगा English में मिलेगा अगर कोई question गलत होता है तो आप हिंदी भासा वाला सही मान के करेंगे अगर English में कुछ अलग दिया गया है हिंदी में कुछ अलग दिया गया है तो आप हिंदी वाला मान के ही सही करेंगे उसको यानि जो board मानेगा वो हिंदी भासा वाला सही मानेगा वो उस पे लिखा गया है लगा के लिखा गया तो यह छोटी छोटी बात में थोड़ी सी ध्यान में रखनी है तो इसका आप स्क्रिंसोट लेंगे इसके बाद में अपने दूसरे सब्जेक्ट पर चर्चा करने वाल हैं तो लीजिएगा अच्छे से इसका स्क्रिंसोट अब यहां पे भी साइद मैंने लिख रखा है यहां पे देखो दो क्यूसर आएंगे दो दो नमर के आएंगे वैसे कुल नमर कितना हो जाएगा चार नमर हो जाएगा और यह भी कितने नमर हो जाएगा दो दो नमर के दो क्यूसर आएंगे यह चार नमर का हो जाएगा अब य रेड वाले अगर आप नोट करोगे तो रेड वाले आपके 80 नमबर आएंगे यानी टोटल आपका 80 नमबर का पेपर होगा कुल कुसंस 50 आएंगे ताइम रहने वाला है ताइम नहीं लिखा के मैंने ताइम रहने वाला है 3 गंटा पंदरा मिनट कुल कुशन्स में ने बता दिये कि 23 कुशन्स आएंगे कुल 23 कुशन्स आएंगे और टाइम रहने वाला है 3 घंटा 15 मिन्ट कुल वेसे 50 कुशन हो जाएंगे टोटल और 80 नम्मर का पेपर होगा अब आप इसका अच्छे से सक्रीन सोट ले सकते हैं अब चलते हैं नेक्स्ट की तरफ अब देखीगा विद्यार्थी आगे सब्जेक्ट आता है हमारा साइंस यानि विज्ञान विज्ञान का जो पेपर पेटरन है कुल परसंशन के आपके 50 रहेगी पहले कुशन्स में 12 एम से कुशन्स आएंगे दूसरे कुशन में 6 रिक्तस्तान आएंगे तीसरे कुशन में 12 वन लाइनर कुशन्स आएंगे चार से लेके 23 तक कंटिनर रहेगा वही टाइम रहने वाला है और ये अंकभार वही रहेगे वस्तुनिस टोटल 18, 12, 13, 4, 3, 7 ये टोटल 4 और 3 ये रहने वाले MCQS एक एक नमर का वन लाइनर एक एक नमर का जो लगतरात्मक आएंगे दो दो नमर के आएंगे अती दिर्ग उतरिये- 3-3 नमर के आएंगे और निमधात्मक 4-4 नमर के आएंगे ठीक है अब आगे देखो जो आपके चप्टर हैं, चप्टर नंबर 16 तक पढ़ेंगे, देखो किस परकार से हैं, रासाइनी का बिखिरिया वे समीकन, चप्टर नंबर 1 में से एक MC कू जाएगा, एक वन लाइनर आएगा, एक दिर्ग उतरी आएगा, दिर्ग उतरी इन 3 नंबर का क् अमल 4 वा लवन, दूसरा क्यूसन है, अमल 4 वा लवन, अब देखो एक इसमें से MC कू जाएगा, दूसरा वन लाइनर आएगा, तीसरा इसमें निमधात्मक क्यूसन से आएगा, एक निमधात्मक क्यूसन आएगा, जैसे आपने देखा भी होगा कई बार, निमधात्मक याउन की परभावित करने वाले कारक लिखो तो एक नमबर का आएगा एक तीन नमबर का आएगा निम्धात्मक में एक एक नमबर का आएगा एक तीन नमबर का आएगा यानि परियावन की परिभासा आपके एक की आएगी और परियावन को परिभावित करने वाले कारक आपके तीन नमबर का आएगे समझे के होंगे आप निम्धात्मक क्यूसन आएगा उसमें एक प्लस तीन का आएगा धात्तू ए ए धात्तू चैप्टर नंबर थ्री एक MCQs, एक वन लाइनर, एक लगुत्रात्मक क्यूसन आएगा दो नंबर का कारवन वे इसके योगिक एक MCQs, एक वन लाइनर और यहां पे लगुतरात्मक आएंगे दो क्यूसंस चार नमबर के आएंगे ततों का आवर्थ वर्गीकर्ण एक MCQs एक वन लाइनर एक आएगा आपका लगुतरात्मक जे उपर करम एक नमबर का आएगा एक MCQs आएगा लगुतरात्मक देखो एक Qs आएगा दो नमबर का और निमधात्मक क्यूसंस आएगा चार नमबर का एक एक प्लस दो एक एक नमबर के आपसे कोई definition या diagram पूछेगा जैसे दो नमबर का यहां पे लगुतरात्मक क्यूसंस आएगा तो उसी type का यहां पे question आपसे पूछा जाएगा निमधात्मक में ही पूछा जाएगा और इसके अथवा में भी आपको देखने को मिलेगा उपर वाला आ रहा तो उपर वाला नीचे वाला आ रहा तो नीचे वाला एक एक नमबर के दो पूछे जाएगे और एक दो नमबर का पूछा जाएगा निमधात्मक में ही पूछे जाएगे नियंतरन वे समन वे दो MCQ आएगे दो नमबर के एक वन लाइनर आएगा एक नमबर का एक दिर्ग उतरी आएगा तिन नमबर का जियू जनन केसे करते हैं चप्टर नमबर 8 एक MCQ आएगा एक वन लाइनर आएगा दो आएङे लग उतरात्मक चार नमबर के आएगे चप्टर नमबर 5 अन्वान सिक्टावे जेव विकाश एक MCQ आएगा एक दिर्ग उतरी आएगा तिन नमबर का प्रकाश प्रावर्तन वे अफवर्तन अब यहां से फिजिक्स आगे एक MCQ जाएगा एक यहां से लगतुरात्मक आएगा और एक निम्धात्मक किसन साएगे और दो दो नमर का आएगा जैसे दो दो नमर के आप से यहां पर लगतुरात्मक पुछे जाएगे उसी टाइप के दो क्यूसन आएगे निम्धात्मक में ये और ये दोनों की definition लिखने है diagram बनाने जो भी है या कोई आपको पूझ ले प्रकाश का अपरतन प्रावरतन जब वस्तु folks पे रखिये है जब वस्तु folks बिंदू से दूर रखिये जैसे भी दो क्यूसन बन जाएगे इसमें से निम्धात्मक में दो क्यूसन आएगे दो के आपको result देने दो दो नमबर के आएगे उस तरीके से आपको बताने है मानव नेतर एओ रंग बिरंगा संसार चेप्टर नमबर 11 है एक MC क्यूस आएगा वन लाइनर नहीं आएगा लगतरात्मक नहीं आएगा लेकिन दिर्ग उतरी है एक क्यूसन आएगा तीन नमर का बड़ा विदूद चेप्टर है लाइट MC क्यूस आएगे दो नमर के आएगे वन लाइनर आएगा एक लगतरात्मक आएगे दो क्योशनश, चार नमँर के बड़े क्योशन इसमें से नहीं बनेगे विदूधरा के चुमके बरभाव एक क्योशनस mercqs आएगा एक नमँर का दो one-liner आएगे, दो़ नमँर के लगुत्रात्मक आएगे, दो क्योशन आएगे चार नमँर के आएगे उर्जा के स्त्रोत, एक क्यूसन आएगा एक नमबर का, MCQs, वन लाइनर आएगा, एक क्यूसन एक नमबर का, लगुतरात्मक आएगा, एक क्यूसन दो नमबर का, हमारा परियावरण, एक MCQs आएगा, एक वन लाइनर आएगा, दो नमबर का काम आएगा, प्राकरतिक संसाद का वर्गी करन एक क्यूसंस आएगा एक ही नंबर का आएगा बड़ा सा चेप्टर है एमसी क्यूस ही बनेगा ये नीचे वाले हिंट आपने देख लिए को दिकत नहीं इसका आप अच्छे से लीजिए का सक्रीन सोट अब इसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट सब्जेक्ट की बारा आपके वल्लाइनार आएगे तेरा क्यूसंस आपके लगद्रात्मक आएगे और चार क्यूसंस आपके दिर्ग उत्रिये क्यूसंस आएगे और तीन आपके निम्धात्मक क्यूसंस आएगे वही पेपर पैटरन रहने वाला है समय तेन घंटा पन्रा मिन्ट रहने वा जो RBSC नहीं जारी गया था उसमें इसके प्रतेक चेप्टर के इसापसी नहीं दे रखा था लेकिन अब की बार चेप्टर के इसापसी दे रखा है अब देखिएगा यूरोप में राष्ट्रवाद का उद्य MCQs नहीं आएगा वन लाइनर नहीं आएगा लगतरात्मक एक क्यूसंस आएगा दिर्ग उत्रिये एक क्यूसंस आएगा यान तीन नमर का एक क्यूसंस आएगा निमधात्मक इसमें से नहीं आएगा भारत में राष्ट्रवाद दो MCQs आएगे दो नमर के एक निमधात्मक आ इसके बाद में उधोगीकर्ण का युग एक MCQ जाएगा एक वन लाइनर आएगा और एक क्यूसन आपका लगुत्रात्मक आएगा दो नमर का मुद्रन संसकर्ति और आधुनिक दुनिया अब इसके बाद में ये देख लेना भी चैप्टर के नाम में इसमें थोड़ा सा एक दो मिस्प्रिंट भी हो शकता है हमने थोड़ा क्रेक्शन तो किया है लेकिन पूरी बुक्स हमारे पास में नहीं है इसलिए आप मिलता दुलत कई नाम है तो वो देख लेना आप वैसे करमाईज हमने लिख रखा है कोई दिक्कत नहीं है एक MCQ जाएगा और एक इसमें वन लाइनर आएगा इसके बाद में संसादन है विकार्ष है चप्टर नंबर 6 है और इसमें से एक ही दिर्व उतरी आएगा एक तीन नंबर का क्य क्योंन्स आएगा दो नंबर का जल संसादन में से वन लाइनर बने गा एक लगतरात्मक अन्स वाला वन लनन आए तो यह आपने लेक लिए आफने कोपी में सब्हसे कर लेना जैसे sst की book है ना तो उसमें sst की books के पीछे वाले page पे लिख ले ना science की book का जो मैंने बताया था पहले वो science की book के पीछे लिख ले ना और जैसे जहां पे page खाली मिले front page पे मिले या पीछे मिले तो books पे ही लिख ले ना ताकि आपको दिक्कत नहीं रहे जब पढ़ने ही तब तो इस में से जो chapter पढ़ना है तो बड़ा क्यूशन ही पढ़ना है चोटा क्यूशन पढ़ना ही नहीं वी निर्मान उध्योग दो mcqs आएंगे बड़े क्यूशन पढ़ने ही नहीं पस mcqs ही पढ़ने राष्ट्रिय एर्थवेस्ता की जीवन रेखाए राष्ट्र एर्थवेस्ता की जीवन रेखाए चप्टर नमबर 12 में से एक one liner आएगा एक लगतरात्म क्यूशन आएग का निम्दात्म क्यूशन ही बनेगा इसके बाद में लोक्तंत और विविदता यनि लगतरात्म क्यूशन बनेगा दो नमबर का अब यहां तक इसने टेबल दे रखिये आर्वेस ने अब भाई साब ने आगे टेबल नहीं दिये कि किस चप्टर में से कौन सा कितने नमर का क अम इसमें से आईगा अब यह नहीं बता एक नमर के कितने आएंगे दो कितने आएंगे जेकिन फिर भी मैं आपको नजदिक ले के जाओंँ इसके, total questions हमारे हो गए, यहां तक के according, total cool questions कितने आगे, cool pressure आगे, 27 questions आगे, total 50 questions आती है, यहां पर मैंने बताए भी था, 50 person आएंगे, 23 questions और बच गए, 23 questions में से, आपके mcqs, 4 mcqs और आएंगे, आगे वाले chapter में से, जैसे पहले मैं बता देता हूँ, जाती धर्म और लेंगिक मसले में से, 4 नमर का chapter है, 4 नमर का काम आएगा, जन संग्रेश और आंदोलन में से, 2 नमर का काम आएगा, राजनेतिक दल में से, 2 नमर का आएगा, लोकतंतर के प्रणाम में से, 2 नमर का आएगा, लोकतंतर की चुनोतिया में से, 2 नमर का काम आएगा थवकास में से चार नमर का काम आएगा और भारतिय अर्थवेस्ता के छेत्रक में से चार नमर का मुद्रा और साख में से चार नमर का काम आएगा वेश्वी करन और भारतिय अर्थवेस्ता में से चार नमर का काम आएगा उपोगता अधिकार में से 4 MCQs बनने वाले हैं और आपके 12 one liner बनने वाले हैं ज्यादा one liner बनेगे और 5 Qs लगुत्रात्मक बनेगे परते Qs दो नमर का होगा तो 10 नमर का काम तो लगुत्रात्मक का बनने वाला है और इसके बाद में दिर्ग उत्री है यानि ये 3-3 नमर के Qs है अब इसमेंसे एक बाद तो fix हो गई कि बड़ा Qs नहीए बनेगा 4 नमर का दिर्ग कूुत्री है 3 Qs बनेगे दिर्ग उत्री है 3 नमर का है 2 Qs बनेगे ओर परते Qs तीन नमर का यानि 6 नमर का काम तो ये बनने वाला है 4 MCQs है 4 नमर का काम बनेगा वन नाइनर बारा क्यूसन है, परते क्यूसन एक नमर का होता है, चार नमर का काम ये बनेगा, लगतरात्मक के पांस क्यूसन है, परते क्यूसन दो नमर का होता है, दस नमर का काम ये बनेगा, यानि कुल मिलाकर, अब देखेंगा वन नाइनर ये बारा क्यूसन परते क्यूसन एक नमबर का है तो बारा नमबर के ही आएंगे ठीक है अब इसको add कर लेते हैं लग उत्रात्मक तो पांस किसन है प्रते किसन दो नमबर का आएगा दस नमबर दस बारा बाइस चै चपविस और चै बत्तिस नमबर का काम आएगा कितने नमबर का काम आएगा कुल 32 नमबर का काम आएगा इन 10 चेप्टर में से वैसे भी इनका काउंट करोगा तो 32 नमबर ही आएगा तो ये आपका SST का था आपको मैंने लगबग नजदेक लगा दिया है कि आपको इसमें से बड़ा क्यूसन नहीं बढ़ना है इन 10 चेप्टर में से छोटे क्यूसन आएगे दो क्यूसन आएगे वो अब इसने दिये नहीं वे कौन से चेप्टर में से ये 3-3 नमबर की क्यूसन आएगे अब भाई साब ने ये नहीं बताया तो क्या करें अगर फिर भी कोई notification आता है कोई update डालता है RBSC अपनी site पे तो आपको जुरूर बताया जाएगा तो इसके इसाब से आप एक बार तैरी करें इसका अच्छे से screenshot लीजिएगा अब जलती हैं अपन next subject की तरफ अब देखीगा विद्यारती next हमारा subject आता है लग उत्रात्मक 13 questions आएंगे दो-दो नमर के आएंगे अब इसमें निमधात्मक ही क्योषन आएगा दिर उत्री है वो क्योषन नहीं आएगा अब देखो निमधात्मक कैसे आएगा वैसे तो आएगा तो वे 3-3 नमर के भी क्योषन आएगे लेकिन इसमें चेंज कर दिया गया वहाँ पे आपको विकलप दिया जा रहा था 21 से 23 लेकिन यहाँ पे चेंज कर दिया है पेटरन हिंदी सब्जेक्ट में आपको विकलप मिलेंगे 17 से लेके 23 तक 17 नमर क्योषन में विकलप मिलेगा 18 में मिलेगा 19 में 20 में 21 में 22 में और 23 नंबर क्यूसन तक आपको विकलब मिलेगे यानि अथवा वाला क्यूसन इसमें आएगा अब इसके बाद में देखो यहाँ पे एपटित गद्ध्यांस ये क्यूसन सह है 10 क्यूसन आएगे 10 नंबर के आएगे निम्द एक क्यूसंस आएगा चार नमबर का आएगा पत्तर आएगा एक क्यूसंस चार नमबर का आएगा विध्यापन भी चार नमबर का आएगा व्याकरने और रचना ग्यारा क्यूसंस आएगे बारा नमबर के आएगे 36 आपके 11 क्यूशन 36 नमबर के आएंगे 36 जो पुस्तक है वो आपके 36 नमबर की है और आपकी कृति का है वो 10 नमबर की है उसमें से 7 क्यूशन बनेंगे तो ये आपका हिंदी का पेपर पेटरन है आप इसका अच्छे से सक्रिन सोट ले सकते हैं तो इस परकार से हमने आज की क्लास में 4 सब्जेक्ट का अच्छे से अध्यन कर लिया भी किस परकार से क्यूशन बनने वाल हैं बाकी बच गए आपके 2 सब्जेक्ट एक तो बच गए आपका संशकर्त एक आपका बच गए इंगलिस ये दो सब्जेक्ट हैं इनकी PDF अपन ये नंबर लिख देता हूं में इस पे मिल जाएगी ये हमारे WhatsApp नंबर है और इस Class के Description Box में एक हमने WhatsApp ग्रूप बना रखा है उसमें भी आप Aid हो सकते हैं जूड़ सकते हैं वहाँ पे हमें आपको Information मिल जाएगी वहाँ पे डालते हैं तो एक हमने Telegram चैनल बना रखा है हमारे चैनल के नाम से ही है Innovation Study के नाम से ही तो वहाँ से भी आप जूड़ सकते हैं उस पे भी आप ये डालेंगे PDF इनकी तो वैसे तो PDF आपको सारे सब्जेक्ट की ही डाल देंगे लेकिन ये आप अच्छे से देख लेना यानि मैंने चार सब्जेक्ट की तो समझा दिये बाग की दो सब्जेक्ट की आप अच्छे से देख लेना यानि ये क्लास ज़्यादा बड़ी हो जाएगे फिर ज़्यादा आगे जाएगे तो लगबगा आदे घंटे की तो अब भी हो चुकी है तो ये सब्जेक्ट की देख लेना ये थोड़ी सी मेरे समझे में भी कम आई है इसलिए मैं इसको बताना उची तो नहीं शमझा रहा है आप अपने जो टीचर जो सब्जेक्ट टीचर है वो पढ़ा रहे हैं उससे समझो के तो ज़्यादा बैट रहेगा दिखा देना उसको या उसके पास भी मिल जाएगा अगर नहीं है तो ये हमारे नमबर बता देना वहाँ इस नमबर पे जुड़ोगे तो आपको वाटसप कर दिया जाएगा अच्छे सी देख सकते हैं तो चार सब्जेक्ट की बताई है लगबग हो जाएगा और एक खास बात है मैंने ये पेपर पेटरन देखा है उसके अकोडिंग में आपको बताना चाहूँगा कि आपको इसी प्रकार से इस पेपर पेटरन को ध्यान में रखते वे ही पढ़ना है और मैथ में कुछ एक ऐसे एकसरसाइज है जिसको कटवाऊँगा वो काड़ लेना एक क्लास लेकर आऊँगा उसमें बताऊँगा भी ये काड़ देना यानि हमें पेपर पेटरन को ध्यान में रखते वे पढ़ना एक्स्ट्रा कुछ नहीं पढ़ना जो विदार्ती ये चाहते हैं कि मुझे एक्स्ट्रा पढ़ना है और मैं पढ़ सकता हूँ तो पढ़ना है अगर कोई ये विदार्ती ये समझते हैं कि हपन पूरा पूरा ही पढ़ेंगे सर हम एक्स्ट्रा नहीं पढ़ सकते उन विदार्थियों के लिए वो class usable रही लेकिन वो चाहता है विदार्थी कि मुझे पूरा ही पढ़ना है basic पढ़ना है मेरे को math strong बनाना है वो पूरा पढ़ सकता है book को लेकिन कुछ एक ऐसे point है वो हटा सकते हैं उसके अलावा भी अपन 100 में से 100 number प्राप्त कर सकते हैं तो को subscribe करें पास में लगी bell icon को दबा लें ताकि प्रते class का notification आपके पास पहुंचे और आप तुरूंत उसका लाव उठा सके चलिएगा विदार्थी आज की class में इतना ही next class में मिलें कुछ ने के साथ जय हिन जय भारत